Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम आपके काफी सवालों का जवाब देंगे जो हर एक स्टूडेंट के मन में अभी आ रहे हैं। सबसे पहले कि इस साल first round में कितने seat और कितनी medical college ऐड हुए हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। second में, क्या second राउंड में seat इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है? इसके बाद साथ साथ ये भी चर्चा करेंगे कि seat इंक्रीज का Cutoff पर कितना इफेक्ट होगा, second राउंड में कितनी सीट्स खाली रहेंगी, first round के अलॉटेड कॉलेज को ज्वाइन करें या नहीं करें, क्योंकि अभी ज्वाइनिंग टाइम 29 अगस्त 24 तक है, तो क्या हमें ज्वाइन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। लास्ट में है AIIMS में admission लें या फिर medical college में admission लें। काफी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको AIIMS भी मिल रहा होता है, लेकिन कंफ्यूज ये रहते हैं, वो इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि क्या मैं AIIMS में admission लूं तो मेरे को क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा। तो इसके बारे में मैं आपको इसमें विस्तार से बताऊंगा यहाँ पर। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस साल में कितनी medical college अलॉट हुई हैं, कितनी इंक्रीज हुई है और कितनी seat ऐड हुई है इस बार। तो देखो, इस बार जो टोटल अभी तक के medical college हैं वो 397 कॉलेजेस हैं। first round के लिए 397 कॉलेजेस। इन 397 कॉलेजेस में 3 कॉलेजेस वो हैं गर्ल्स कैंडिडेट के लिए हैं और बाकी 394 कॉलेजेस हैं गर्ल्स और बॉयज दोनों के लिए हैं। Total seats all India quota और ओपन सीट्स 10,443 सीट्स हैं इस साल के लिए। पिछले साल का देखें तो पिछले साल 379 कॉलेजेस थी और seat 10,255 सीट्स थी। इस बार जो इजाफा हुआ है वो 18 कॉलेज आए हैं नए, इस बार नए 18 कॉलेज इस बार आए हैं, इस बार 18 कॉलेज ऐड हुए हैं नए। और सीट्स हैं वो 188 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, जो बहुत ही कम है इस साल के लिए। हम सोच रहे थे कि इस साल काफी सीटें आएंगी, तकरीबन 700 सीटों का अनुमान लगा रहे थे कि 700 सीटें आएंगी, लेकिन 188 सीट्स ही आ पाई हैं। medical college तो 18 medical college ओपन हुए हैं, लेकिन इस बार 50-50 सीट्स medical college में आई हैं, जहां एक कॉलेज में पहले 100 सीट्स हुआ करती थी, अब की बार 50 सीट्स ही ऐड हुई हैं, यानी कि 50 सीट्स को ही परमिशन मिली है काफी कॉलेजों में। इसकी वजह से जो ये आंकड़ा है 18 कॉलेजों में जो seat इंक्रीज हुई है all india quota के लिए, वो 188 सीट्स ऐड हुई हैं। अगर ये हर एक कॉलेज में 100 सीटें या 150 सीट्स होती तो ये 600-700 के आसपास ये आंकड़ा पहुंच जाता है यहाँ पर। और एक बार हम पहले का देखें, जैसे कि 2021 में 35 medical college ओपन हुई थी, 806 seat ओपन हुई थी। इसके बाद में 2022 में 46 medical college ओपन हुई थी, 955 सीट्स यहाँ इंक्रीज हुई थी। 23 में भी काफ़ी सीट्स यानी 31 कॉलेजेस जो काफ़ी होते हैं, 595 यानी कि 600 के नियर बाई seat इंक्रीज हो गई थी यहाँ। लेकिन इस बार 18 कॉलेज आए हैं, लेकिन seat आई है सिर्फ 188 सीट्स, जिससे इतना ज़्यादा seat न आने से Cutoff पर फर्क पड़ेगा। ये कितना फर्क पड़ेगा इसके बारे में हम आगे चर्चा करते हैं। तो अभी तक की जो सीटें हैं वो 10,443 सीट्स हैं और टोटल जो medical कॉलेजेज हैं वो 397 medical कॉलेजेज हैं अभी तक, जिसमें तीन गर्ल्स कॉलेज भी इंक्लूड हैं। इसमें बॉयज और गर्ल्स के लिए 394 कॉलेजेस हैं इस बार। अब आगे बात करते हैं हम कि second राउंड में क्या seat आने की पॉसिबिलिटी है। तो second राउंड में वैसे तो seat आने की पॉसिबिलिटी नहीं है, वैसे तो seat आने की पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन अगर फिर भी किसी कॉलेज में seat ऐड होती है तो वो बहुत कम सीटें होंगी, जिससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा Cutoff में। जैसे कि मान लो वो सीटें अगर इंक्रीज होती हैं, जैसे एक कॉलेज में अगर टेन seat भी इंक्रीज होती हैं, एक कॉलेज अगर नई आती है उसमें फिफ्टीन मान लेता हूं मैं यहाँ पर फिफ्टीन सीट्स भी इंक्रीज होती हैं और यहाँ पांच कॉलेज भी आ जाती हैं नई और छह कॉलेज भी आ जाती हैं, तो अगर यहाँ पर सत्तर अस्सी सीट्स भी बढ़ती हैं, सत्तर अस्सी सीट्स भी इंक्रीज होती हैं, तो Cutoff पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि सत्तर अस्सी से अगर हम रैंक माने तो ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ या दो सौ रैंक तक फर्क पड़ जाएगा, इससे ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो अगर second राउंड में seat आती भी है, वैसे तो पॉसिबिलिटी नहीं है, फिर भी अगर seat आती है तो इससे ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है इससे। अब हम आगे बात करते हैं कि जो सीट्स इंक्रीज हुई हैं उनमें Cutoff पर कितना इफेक्ट पड़ेगा। जो सीट्स इंक्रीज हुई हैं तो जो 188 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, 188 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, तो इस पे Cutoff ज्यादा से ज्यादा पिछले साल से 300 रैंक इंक्रीज हो जाएगी, 300 रैंक इंक्रीज हो जाएगी जनरल कैटेगरी के लिए। हम यहाँ जनरल कैटेगरी की ही बात कर रहे हैं, बाकी कैटेगरी में तो ज्यादा होगी। जनरल और ओबीसी में 300 के नियर बाई इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है, बाकी एससी एसटी में तो ज्यादा इंक्रीज होगी यहाँ। तो अगर 300 अगर हम लगाते हैं तो जो प्रीवियस ईयर में यानी 2023 में जो Cutoff रही थी वो 23,674 लास्ट Cutoff थी। अगर इसमें हम 300 जोड़ते हैं या फिर 326 भी अगर इसमें जोड़ते हैं, इतनी अगर जा सकती है, तो इस साल के लिए जनरल कैटेगरी के लिए 24,000 तक seat मिलने की यानी कि 652 मार्क्स तक seat मिल जाएगी।
तो ये Cutoff पर फर्क पड़ेगा। अगर second राउंड में कुछ सीटें भी आती हैं तो इसमें ज्यादा से ज्यादा 100 रैंक का फर्क पड़ जाएगा या फिर ज्यादा से ज्यादा 200 रैंक का फर्क पड़ जाएगा, जिससे कोई इतना ज्यादा फर्क पड़ने वाला है नहीं। तो Cutoff पर इतना ही फर्क पड़ेगा, यानी कि इस साल की जो Cutoff है वो ज्यादा डाउन नहीं जाएगी। अब बात करें हम second राउंड में कितनी सीटें खाली, कितनी परसेंट सीटें खाली वैकेंट रहने की पॉसिबिलिटी है। तो देखो, हर साल का ट्रेंड रहता है कि तकरीबन जो सीटें वैकेंट रह के आती हैं वो 35% seat वैकेंट रह के आ, मतलब 35% seat फिल होती हैं इसमें, बाकी 65, 62 से 65% तक seat वैकेंट रह के आती हैं, seat वैकेंट रह के आती हैं। लेकिन इस बार seat कम वैकेंट रहेंगी second राउंड में, क्योंकि इस बार स्टूडेंट डरे हुए हैं। हर स्टूडेंट को ऐसा लग रहा है कि मेरे को admission लेना ही है, चाहे मैं कहीं admission लूं, मेरे को admission लेना ही है। तो इस कंडीशन में अब की बार हम मान रहे हैं कि 40% seat ही वैकेंट सॉरी फिलअप होंगी और 60% seat वैकेंट होके आएंगी, जो हर साल से कम सीटें वैकेंट होके आएंगी इस साल के लिए। यानी कि टोटल जो सीटें वैकेंट आने की पॉसिबिलिटी है वो 60% की है। 60% जो आ, मैंने आपको टोटल seat बताई है all india quota की और उसकी, तो उसमें आप 60% लगा लो, वो सीटें ऐड होने की पॉसिबिलिटी है, वैकेंट होके आने की पॉसिबिलिटी है इसमें। अब आगे हम बात करते हैं कि first round की जो अलॉटेड कॉलेज है उसको ज्वाइन करें या नहीं करें, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट का ये भी सवाल है कि first round में उनको seat अलॉट हो गई है, ऑल इंडिया के first round में seat अलॉट हो गई है, तो उसको ज्वाइन करें या नहीं करें। तो देखो, first round फ्री एग्जिट है, first round फ्री एग्जिट है। जब आप इसको ज्वाइन नहीं करेंगे तो भी इसमें कोई नुकसान नहीं है आपको। अगर आपको बेस्ट कॉलेज मिली है, first round का मतलब यही होता है कि अगर आपको बेस्ट कॉलेज मिली है तो उसको ज्वाइन करना है, नहीं छोड़ना है। किस कंडीशन में, जैसे कि बच्चों को AIIMS दिल्ली मिला है, मौलाना आजाद मिला है, वीएमएमसी मिला है, या आपके स्टेट का टॉप medical college मिला है, तो इन स्टूडेंट को ज्वाइन कर लेना चाहिए first round में, क्योंकि हो सकता है second राउंड में Cutoff ज्यादा चली जाए ए पर्टिकुलर कॉलेज की। हालांकि second राउंड में जो Cutoff है वो हमेशा डाउन ही जाती है, लेकिन किसी किसी कॉलेज की Cutoff ज्यादा चली जाती है। लेकिन AIIMS से मौलाना आजाद, वीएमएमसी, इनमें सीटें आने की पॉसिबिलिटी रहती नहीं है। AIIMS में तो बिल्कुल भी सीटें आने की पॉसिबिलिटी नहीं है। कोई स्टूडेंट ये सोचता है कि मैं AIIMS नई दिल्ली first round में छोड़ के second राउंड ले लेता हूं, तो फिर उसको second राउंड में वो AIIMS दिल्ली मिलने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल भी नहीं रहती है।
तो उसके बाद में अगर आप देखेंगे, जैसे कि first round में आपने seat छोड़ दिया इन इंस्टीट्यूट्स में और second राउंड में देखेंगे तो seat मिलने की पॉसिबिलिटी नहीं है और फिर आपको हताश होकर अपने स्टेट में या फिर इससे लोअर कॉलेज ही मिलेगा। तो अगर आपको टॉप कॉलेज मिल रहा है और आप उस कॉलेज से संतुष्ट हैं तो first round में ज्वाइन कर लें, उसमें भी अपग्रेड का ऑप्शन है, फिर उसके बाद में आप अपग्रेड का ऑप्शन लगा के आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, आगे अपग्रेड करवा सकते हैं। तो first round में उन्हीं कैंडिडेट को ज्वाइन करना है जिनको अच्छी कॉलेज मिली है। बाकी कट ऑफ second राउंड में डाउन जाती ही है। second राउंड में कट ऑफ डाउन इसलिए जाती है क्योंकि second राउंड में तब तक स्टेट के first round में स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके होते हैं, इसलिए second राउंड में ऑप्शन कम फिल करते हैं या second राउंड में वो आते नहीं हैं, इसलिए second राउंड की कट ऑफ हमेशा डाउन ही जाती है। हालाँकि थर्ड और second राउंड में इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा इस बार, लेकिन second राउंड की कट ऑफ तो डाउन जाएगी। इसलिए अगर आपको अच्छा कॉलेज मिला है तो आप ज्वाइन कर लें। अगर आप इस कॉलेज से संतुष्ट नहीं है तो फ्री एग्जिट ले लें। फ्री एग्जिट की कंडीशन में आपको कुछ भी नहीं करना है, चुपचाप बैठे रहना है, कॉलेज में जाने की जरूरत नहीं है। जैसे ही second राउंड आएगा आपने फ्रेश चॉइस फिल करके फिर कॉलेज ले लेना है। तो ये कंडीशन थी कि first round की कॉलेज हम ज्वाइन करें या नहीं करें। अब नेक्स्ट में मैं बताऊं आपको, काफी सारे स्टूडेंट का ये क्वेश्चन रहता है कि जिन स्टूडेंट को AIIMS भी मिल रहा है और medical college भी मिल रही है तो किसको लें, या तो अपने स्टेट के टॉप medical college को लें या फिर AIIMS को लें। तो देखो AIIMS से अभी जो AIIMS हैं वो सारे सेटल्ड AIIMS हैं, कोई इनमें किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है, तो आप AIIMS ले सकते हैं। AIIMS में आपको काफी फायदा रहेगा। एक तो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, स्टडी का सब कुछ ठीक है, कोई इसमें कंप्रोमाइज नहीं है। दूसरी बात, इसमें जो fees है वो बहुत ही कम लगती है। तीसरी बात, सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें जो पीजी कोटा अगर हम देखते हैं, पीजी कोटा अगर देखते हैं तो हर एक AIIMS में जिस AIIMS से आप mbbs करते हैं तो उस पर्टिकुलर AIIMS में 50% कोटा रहता है पीजी के लिए। अब जो नए AIIMS हैं उनमें तो पीजी शुरू हुआ नहीं है, लेकिन आपके रहते रहते जब आपका course से कंप्लीट हो जाएगा तब तक इनमें पीजी स्टार्ट हो जाएगा, और पीजी स्टार्ट हो जाएगा तो फिर काफी फायदा होगा, क्योंकि इसमें पहले वाले स्टूडेंट नहीं रहेंगे, इसमें ये 2-3 सालों के स्टूडेंट ही हैं पीजी के लिए, तो इतना ज्यादा कंपटीशन नहीं रहेगा इन न्यू AIIMS में। और पुराने AIIMS के अंदर भी इतना ज्यादा कंपटीशन, क्योंकि पुराने वाले जो स्टूडेंट हैं वो कहीं ना कहीं एडजस्ट हो ही चुके होते हैं। तो आपको पीजी में AIIMS में फायदा रहता है, इसलिए आप AIIMS ले सकते हैं। AIIMS में आपको काफी चीजों में फायदा रहेगा, लेकिन इतना भी नहीं कि आपको अगर टॉप medical college मिल रहा है स्टेट का और आप बिल्कुल ही नया AIIMS ले लें, इससे बेटर तो आप टॉप medical college ही ले लें अपने स्टेट का, वही बेटर रहेगा। लेकिन AIIMS से थोड़े से अगर पुराने हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें ले सकते हैं, आप AIIMS ले सकते हैं।
तो ये आपके जो क्वेश्चन थे काफी सारे, उनका मैंने यहाँ रिप्लाई दिया है। फिर भी अगर आपके कोई क्वेश्चन होते हैं तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, उनका मैं वीडियो बना के सॉल्यूशन बता दूंगा क्या है। तो ये जानकारी थी आपके कुछ क्वेश्चंस की, कुछ डाउट्स की, सीट्स के बारे में, कट ऑफ के बारे में। बाकी अगर कोई अपडेट मिलेगा, जैसे ही Counselling अपडेट मिलेगा, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।